खबर अमेठी जिले के संग्रामपूर्थ आने की है जहां नवरात्री और दशेरा को देखते हुए पीस कमेटी की बैठक आयोजित की गई पीस कमेटी की बैठक में उप जिलादिकारी अमेठी रामशंकर और शेत्रादिकारी प्यूश का एरांच शामिल रहे शेत्रादिकारी प्यूश कांतराई ने लोगों को संभोधित करते हुए कहा कि नवरात्री परव और दशेरा त्युहार में डीजे चलाने पर सुप्रेम कोट ने रोक लगाई है तो इसलिए डीजे नहीं बजेगा शेत्रादिकारी ने कहा कि मूर्ती विसर्जन के समय कोई भी व्यक्ति शराप के नशे में ना आए और मूर्ती विसर्जन में जादा लोग ना आए और आज़क तत्वों को चिनित कर आप लोग अपनी नजदीक ठाने को बताएं लोगों के जीवन के सुरक्षा के लिए आप लोग जहां पर भी पानी में मूर्तिवी सर्जन करना है वहां का सांचिनित कर ले मूर्ति सापित होने के बाद 24 गंटे कम से कम दो आदमी मूर्ति सापना की जगा पर रहेगा लाइट के लिए पंडाल पर गैस की व्यवस्ता करें आग से बचाव के लिए पानी बालू जरूर रखें पंडाल को बिजली की लाइन से दूर रखें इस मोके पर थाना प्रभारी विश्वनात यादव चोंकी प्रभारी शिवबक्स सिंग एसाई हरीश चंद्र यादव के साथ पूरा स्टाफ मुझूद रहा आज किस प्रकार का ये थाने पे हैं बैठे थी लोगों आज थाना संग्रामपुर में आगामी नौरात्र दुर्गा पूजन और मूर्ति बिस्वजन के एक कम में सभी मूर्ति सब्सक्राइब करने वाले समितियों की और मूर्ति बिस् पूजन के कारकम को सल्टापूरों का स्वच्चत तरीके से शंपन करा सके सभी को किस प्रकार के निर्देश दिये गए हैं सभी को पहला तो दिया गयी कि किसी बिजली के नीचे फुले तार के नीचे मूर्ति का इस्थापना की जाए और कोई नई परंपरा ना डाली नहीं परफ़ें और गहाट sal busy और गहाटों पर रखा समय के वह श्भा पर आप हाटों पर जिससे की कोई भूसद करें तो उसके बूस고 की जा सके इसी तबर सबी को हुक दे दिए कै deepest बिना मोहक हें पर मुठी की EPA कोई कि अन्यद्हां करें जहां पर मुर्ती स्थाप्य होतरी, वहीं करें, कोई नहीं परंपराना दाली गया है। चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।